निर्माण IAS के यूट्यूब चैनल पर मैं नवीन प्रताप तंवर आप सभी का स्वागत करता हूं। तो आइए शुरू करते हैं आज के हमारे current affair पे आधारित MCQs. आज का हमारा पहला प्रश्न है, पहला प्रश्न देखते हैं क्या है। स्मार्ट सिटीज़ के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला, आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालय की परिभाषा के अनुसार एक स्मार्ट सिटी लोगों की आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए सभी अवसंरचनाओं एवं सेवाओं से युक्त एक शहर है। दूसरा, स्मार्ट सिटी अनियोजित क्षेत्रों के लिए क्षेत्र आधारित विकास योजना अर्थात एरिया बेस्ड डेवलपमेंट प्लानिंग में मिश्रित भूमि उपयोग को बढ़ावा देती है। अब आपको बताना है कि स्मार्ट सिटीज़ के बारे में स्टेटमेंट वन एंड टू में से कौन सा सही है और ऑप्शन ए, बी, सी या डी में से सही उत्तर क्या होगा। स्मार्ट सिटीज़ काफ़ी कॉमन टॉपिक है, पिछले काफ़ी सालों से लगातार चर्चा में है। उम्मीद करूंगा कि आप लोग सही जवाब देंगे। और इस प्रश्न का जो सही उत्तर है ऑप्शन बी, मतलब सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है, फर्स्ट रॉन्ग है। अब फर्स्ट रॉन्ग क्यों है देखते हैं। इसमें लिखा आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय, कई बार इसको आवास और शहरी कार्य मंत्रालय भी बोलते हैं, उसे कंफ्यूज नहीं होना, की परिभाषा के अनुसार पहली बात मंत्रालय ने इसकी कोई परिभाषा नहीं दी और अभी तक हमारे पास स्मार्ट सिटी की कोई यूनिवर्सल डेफिनेशन नहीं है, इसलिए पहला स्टेटमेंट रॉन्ग हुआ कि इसकी कोई परिभाषा है, मंत्रालय ने कोई परिभाषा नहीं दी, तो इसलिए पहला स्टेटमेंट रॉन्ग हुआ। सेकंड, स्मार्ट सिटी अनियोजित क्षेत्रों के लिए क्षेत्र आधारित विकास योजना में जो मिक्स्ड लैंड यूज को क्या करती है, बढ़ावा देती है, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है स्टूडेंट। आइए अब देखते हैं इस प्रश्न को क्यों बनाया गया। ये देखिए, पीआईबी में प्रकाशित खबर है 28 अप्रैल, इसमें है आवास एवं शहरी कार्य मंत्रालय। तो अगरतला स्मार्ट सिटी ने कोविड नाइन्टीन नमूना संग्रहण के लिए मोबाइल कियोस्क का इस्तेमाल किया। तो यहाँ पे स्मार्ट सिटी चर्चा में आई है स्टूडेंट, और मैं आपको कहूँगा ये आपका होमवर्क रखना, मेंस के हिसाब से स्मार्ट सिटीज़ के फीचर्स क्या है, ठीक है, ये इंडिया में कितनी सक्सेसफुल है स्मार्ट सिटीज़, किस तरह से एग्जीक्यूशन है, कहाँ कहाँ कैसे कैसे प्रॉब्लम आ रही है। उसके साथ साथ स्मार्ट सिटीज़ के अंदर हमारा एसपीवी होता है, स्पेशल पर्पस व्हीकल, वो क्या होता है, ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। बैकग्राउंड में इतनी इन्फॉर्मेशन रिक्वायर्ड है यूपीएससी प्रीलिम्स और मेंस के हिसाब से। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। प्रश्न क्या है, एशियाई विकास बैंक के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला, एडीबी अपने सदस्य देशों एवं भागीदार देशों के सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक विकास के लिए लोन, तकनीकी सहायता एवं अनुदान प्रदान करता है। दूसरा, एडीबी की स्थापना वर्ष 1966 में की गई तथा वर्तमान में इसके 90 देश सदस्य देश है। अब आपको बताना है कि एडीबी के बारे में कौन सा कथन सही है और ऑप्शन ए, बी, सी या डी में से सही उत्तर क्या होगा।
काफ़ी महत्वपूर्ण है ये प्रश्न, सोच समझ के जवाब देना है। और इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन डी। ऑप्शन डी का मतलब स्टेटमेंट वन भी रॉन्ग और टू भी रॉन्ग। अब देखते हैं पहला स्टेटमेंट क्यों रॉन्ग है। देखो इसमें लिखा है एडीबी अपने सदस्य देशों, भागीदार देशों के सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक विकास। देखो राजनीतिक विकास आ गया, ये हमें ध्यान रखना था। पॉलिटिकल डेवलपमेंट के लिए कोई लोन नहीं देता ये, इसलिए अगर पॉलिटिकल डेवलपमेंट को हटा दोगे तो बाकी स्टेटमेंट पूरा सही है। देखो कई बार हम ओवर रीडिंग का शिकार होते हैं, इन्हीं सारी गलतियों से प्रीलिम्स में बचना है। बहुत सारे बच्चे मार्जिन से कई बार पीटी फेल होते हैं, तो उससे बचने का एक तरीका यह है कि जो आप ह्यूमन एरर करते हो, सही आते हुए सवाल को गलत करते हो, ढंग से पढ़ो, उनको दो बार पढ़ो, अंडरलाइन करके पढ़ो, ठीक है। सेकंड स्टेटमेंट, इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ छियासठ में की गई, बिल्कुल सही है। लेकिन इसमें बोला है कि इसके नब्बे देश सदस्य देश है, नहीं, इसके जो मेंबर कंट्रीज नाइन्टी नाइन्टी नहीं है, ये सिक्सटी एट है। मैं आपको बता देता हूँ, जिसमें से फोर्टी नाइन कंट्री है वो एशिया और पैसिफिक रीजन से है, एशिया पैसिफिक क्षेत्र से, और जो बाकी की नाइनटीन कंट्री है वो अदर रीजन से है, अन्य क्षेत्रों से है, ये याद रखेंगे हम। उसके साथ साथ मैं आपको बता देता हूं कि एडीबी को यूएन में एक ऑफिशियल ऑब्जर्वर का स्टेटस मिला हुआ है, यूएन में ऑफिशियल ऑब्जर्वर का दर्जा मिला हुआ है एडीबी को। उसके साथ आपका एक होमवर्क रहेगा, आप मुझे बताना कि क्या यूएसए एडीबी का मेंबर कंट्री है या नहीं, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताओगे। अब जानते हैं इस प्रश्न को बनाया क्यों गया है। ये देखिए, आज के द हिंदू में प्रकाशित खबर है कि 1.5 billion dollar ADB loan to fund COVID 19 response. देखिए, जो एडीबी ने, एशियन डेवलपमेंट बैंक ने कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए 1.5 बिलियन डॉलर का लोन दिया है। देख सकते हैं, the government of India has taken 1.5 billion loan from the Asian Development Bank. किस चीज़ के लिए? To fund immediate response to COVID nineteen. COVID nineteen से जो स्थितियाँ उत्पन्न हुई है उसको रिस्पॉन्स करने के लिए किन किन क्षेत्रों में, हेल्थ के क्षेत्र में और सोशो इकोनॉमिक जो इसके इम्पैक्ट निकल के आए हैं, ताकि उनको एड्रेस कर सके। ओके, आगे चलते हैं अब। ये देखिए अगला प्रश्न क्या है, भारत में मानसून पूर्व वर्षा के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। मतलब मानसून से पहले जो वर्षा होती है उसके बारे में बात की जा रही है। नॉर्वेस्टर असम, कालबैसाखी पश्चिम बंगाल, आम्र वर्षा केरल। अब आपको बताना है कि उपयुक्त में से कौन सही सुमेलित है और ऑप्शन ए, बी, सी या डी में से सही उत्तर क्या होगा, ये बताना है हमें।
और इस प्रश्न का जो सही उत्तर है, चेक हो रही है आपकी ज्योग्राफी, जल्दी बताइए, पता चलेगा आपकी कितनी अच्छी तैयारी है। और इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी, मतलब तीनों सही सुमेलित है। तो मानसून से पहले की वर्षा की बात हो रही है। मानसून से पहले जब वर्षा होती है, देश के अलग अलग भागों में अलग अलग नाम से जाना जाता है, जो नॉर्वेस्टर असम में, कालबैसाखी पश्चिम बंगाल में और आम्र वर्षा केरल में। कुछ अन्य नाम से भी इसको जाना जाता है मानसून पूर्व वर्षा को। आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं कि क्या वो अन्य नाम है जिनके नामों से इसको जाना जाता है। यहाँ आपको मैं थोड़ा सा अपडेट कर देता हूँ कि जो मानसून पूर्व वर्षा होती है, बेसिकली होते क्या है, ये तड़ित झंझा होते हैं, तड़ित झंझा। और ये क्या होते हैं, किस लिए इनका ये जो बरसात होती है किस कारण से होती है, निम्न अवदाब के जो क्षेत्र बनते हैं, निम्न अवदाब क्षेत्र, इनके बनने से ये तड़ित झंझा बनते हैं जिससे बारिश होती है। अब देखते हैं इस एमसीक्यू को क्यों बनाया गया। ये देखिए पीआईबी में प्रकाशित खबर है 28 अप्रैल की। जल शक्ति मंत्रालय है, यहाँ पे क्या लिखा है देखो, मानसून के लिए तैयार है जल शक्ति अभियान। ये जल शक्ति अभियान क्या है, इस पर ऑलरेडी मैं एमसीक्यू की सीरीज में क्वेश्चन बना चुका। अभी मानसून के लिए सरकार बोल रही है कि ये अभियान हमारा तैयार है। अभी मानसून की बात हो रही है तो हमें ज़रूर पता होना चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी मानसून पे मैं क्वेश्चन पूछ चुका हूँ, कैसे बनता है, क्या उसकी कंडीशंस है। अब बात आती है मानसून पूर्व वर्षा की। देखो मैंने कई बार जो आपसे मैं लगातार बोलता रहता हूं कि यूपीएससी का जो डायमेंशंस है बहुत वास्ट है, हमें बहुत सारे डायमेंशंस पे जाके सोचना होगा, क्वेश्चंस किस किस तरह से आ सकते हैं। मैं कोशिश करता हूं लगातार एमसीक्यू की सीरीज़ में कि आपके इतने सारे डायमेंशंस खोले जा सके कि आपको एग्जाम में कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरह से तो बेनिफिट मिले इस डिस्कशन का एमसीक्यू की सीरीज़ में जो आपके साथ लगातार हो रहा है। ठीक है, आगे चलते हैं। अब ये देखिए प्रश्न क्या है, बहुत शानदार प्रश्न है, सोच समझ के जवाब देना। कोविड नाइन्टीन के दौरान लॉकडाउन के महिलाओं एवं बच्चों पर संभावित प्रभाव के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। मतलब पूछा यह जा रहा है कि लॉकडाउन की जो सिचुएशन बनी हुई है कोविड नाइन्टीन की, इंडिया के लेवल पे नहीं पूरे वर्ल्ड के लेवल पे, उसमें महिलाओं पे और बच्चों पर संभावित प्रभाव के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। मतलब इंडिया को भी इंक्लूड करना है, पूरे वर्ल्ड को इंक्लूड करते हुए सोचना है आपको। पहला है बाल श्रम एवं यौन शोषण में वृद्धि, दूसरा बच्चों के बीच डिजिटल डिवाइड में वृद्धि, तीसरा नवजात मृत्यु दर एवं बच्चों में कुपोषण में वृद्धि। यहाँ पे चौथा स्टेटमेंट मिस है, मैं लिख देता हूँ लिंग आधारित, लिंग आधारित हिंसा में वृद्धि।
ठीक है, अब बताइए क्या सही उत्तर होगा ए, बी, सी या डी में से? सोच समझ के जवाब देना, पता चलेगा कि आपका सोशल इश्यूज, सोसाइटल आपकी अप्रोच कैसी है, इस क्वेश्चन से पता चलेगा। और इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी, मतलब स्टेटमेंट वन भी करेक्ट, टू भी करेक्ट, थ्री भी करेक्ट है और फोर भी करेक्ट है। देखो बेसिकली इन दिनों लॉकडाउन के दौरान इंडिया में काफ़ी अच्छे एडिटोरियल आ रहे हैं, आपके द हिंदू में, इंडियन एक्सप्रेस में, इंटरनेशनल लेवल पे बहुत सारे जर्नल्स आ रहे हैं, उसमें तरह तरह के जो सिचुएशन और उसके संभावित प्रभाव निकल के सामने आ रहे हैं। सबसे पहले बात करते हैं पहले वाले पे। इसमें बोला है कि कोविड नाइन्टीन के दौरान बाल श्रम और यौन शोषण में वृद्धि एक संभावित प्रभाव है। जैसा कि आप लगातार देख रहे होंगे द हिंदू में आपने देखा होगा कि कोविड नाइन्टीन के दौरान जो चाइल्ड पोर्नोग्राफी बहुत बढ़ गई है, काफ़ी मात्रा में उसके जो केसेस आ रहे हैं, तो ये एक स्टडी आई और बाल श्रम और यौन शोषण दोनों ही बढ़ा। कारण क्या बताएगा, बताया गया उसका मैं आपको बता देता हूँ। इकोनॉमिक इनसिक्योरिटी, देखो इकोनॉमिक इनसिक्योरिटी है ये, मतलब आर्थिक असुरक्षा की भावना के चलते बाल श्रम और यौन शोषण में वृद्धि। दूसरा, बच्चों के बीच डिजिटल डिवाइड में वृद्धि। देखो क्या कहा गया है एक्चुअल में कोविड नाइन्टीन के दौरान स्कूल क्या हो गई है, वो बंद हो गए हैं। ऐसे में जो वेल टू do families है, उनके जो बच्चे हैं या जिनकी डिजिटल प्लेटफॉर्म तक एक्सेस है, जिनके पास वो इक्विपमेंट्स है जिससे वो ऑनलाइन स्टडी कर सकते हैं, ऐसे में वो बच्चे अन्य बच्चों में जिनके पास इस तरह की सुविधाएँ नहीं है वो आगे निकल जाएंगे, डिजिटल प्लेटफॉर्म का ज़्यादा फ़ायदा उठा पाएंगे, तो इससे डिजिटल डिवाइड में वृद्धि होगी, ऐसी भी एक स्टडी सामने आई है। और बेसिकली इससे क्या होगा, एक लर्निंग क्राइसिस पैदा होगा, लर्निंग क्राइसिस, ये बात बिल्कुल सही है। तीसरा, इससे नवजात मृत्यु दर और बच्चों में पोषण में वृद्धि होगी, कुपोषण में वृद्धि, बिल्कुल। देखो एक एग्जाम्पल लेते हैं इंडिया का ही मिड डे मील। जैसे कि आप जानते हो मिड डे मील स्कीम है, उसके तहत बच्चों को स्कूल में क्या किया जाता है, भोजन दिया जाता है, उनकी न्यूट्रिशन जो रिक्वायरमेंट है उसको पूरा किया जाता है। तो ऐसे में जब स्कूल बंद है तब एक स्टडी आ रही है ऐसी सामने कि ऐसे बच्चे जो पहले से ऑलरेडी जो भुखमरी के शिकार थे, गरीब फैमिली से जुड़े हुए थे, ऐसा उनका बैकग्राउंड था, तब मिड डे मील से उनकी न्यूट्रिशन रिक्वायरमेंट को पूरा किया जा रहा था। अब ऐसे बच्चों के सामने मॉल न्यूट्रिशन की समस्या पैदा हो सकती है, ये भी स्टडी निकल के आई है। उसके बाद लिंग, लिंग आधारित हिंसा में वृद्धि, जैसा कि आप लगातार जान रहे हो, महिलाओं और जो गर्ल्स और वीमेन के खिलाफ डोमेस्टिक वायलेंस लॉकडाउन के दौरान काफ़ी बढ़ा है, लगातार इस तरह की खबरें आ रही है। द हिंदू के एडिटोरियल, न्यूज़, इंडियन एक्सप्रेस, सब जगह बहुत सारे जर्नल्स में इस तरह की स्टडी आ रही है। तो ये चारों ही संभावित प्रभाव है। आगे चलते हैं।
अगला प्रश्न है ओजोन छिद्र के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला, वैज्ञानिकों के अनुसार आर्कटिक क्षेत्र में क्षोभ मंडल में स्थित ओजोन परत का छिद्र बंद हो गया। दूसरा, ओजोन छिद्र का एक प्रमुख कारण ध्रुवीय वाताग्र का बनना और उससे जुड़ी वायुमंडलीय घटनाओं से है। तीसरा, वर्तमान में कोविड नाइन्टीन में लॉकडाउन के कारण प्रदूषण का स्तर निम्न होने से अर्थात कम हुआ है प्रदूषण, उससे ओजोन छिद्र बंद हुआ है। अब आपको बताना है कि ओजोन होल के बारे में तीनों कथनों में से कौन सा कथन सही है और स्टेटमेंट वन, टू, थ्री एंड मतलब ए, बी, सी और डी में से सही उत्तर क्या होगा। सोच समझ के जवाब देना है हमें। और इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए, मतलब statement two is correct, one and third is wrong. देखो वन क्यों रॉन्ग हुआ देखते हैं। वैज्ञानिकों के अनुसार आर्कटिक क्षेत्र में क्षोभ मंडल में स्थित ओजोन परत, जैसा कि आप जानते हैं ओजोन परत क्षोभ मंडल में स्थित नहीं है, ये समताप मंडल में स्ट्रेटोस्फीयर में है। तो पहला स्टेटमेंट रॉन्ग हुआ, ठीक है। बनती कैसे है समताप मंडल में ओजोन, ये आपका होमवर्क है। आपको साइंस में जब एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी या साइंस जो भी पढ़ोगे वहाँ आपको देखने को पढ़ने को मिलेगा। और सेकंड चलते हैं, ओजोन छिद्र का एक प्रमुख कारण ध्रुवीय वाताग्र जिसको पोलर वोर्टेक्स बोलते हैं का बनना और उससे जुड़ी हुई जो हमारी एनवायरमेंटल या एटमॉस्फेरिक जो कंडीशंस है, इवेंट, इवेंट्स है, उससे जुड़ा हुआ है। बिल्कुल डेफिनेटली ये बात बिल्कुल सही है और मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि पोलर वोर्टेक्स आप जानते होंगे ये क्या होता है। नहीं पता तो कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। कोशिश करेंगे कि आपके लिए एक पाँच दस मिनट की वीडियो लाके इसको समझाया जाए, क्योंकि अगर ओजोन छिद्र बंद हुआ है तो हो सकता है ओजोन छिद्र पे ओजोन कैसे बनती है उस पर न जाके यूपीएससी सीधा इस पे चली जाए कि पोलर वोर्टेक्स क्या होता है। कुछ नहीं कहा जा सकता, हर डायमेंशन पे रेडी रहना है। थर्ड, वर्तमान में कोविड नाइन्टीन में लॉकडाउन के कारण प्रदूषण का स्तर गिरा है, उससे ओजोन छिद्र बंद हुआ है। जैसा कि वैज्ञानिकों ने कहा है कि लॉकडाउन के कारण प्रदूषण का स्तर जो नीचे गिरा है उससे कोई लेना देना नहीं है ओजोन होल का बंद होने से। तो सेकंड थर्ड स्टेटमेंट भी रॉन्ग हुआ। अब जानते हैं इस प्रश्न को बनाया क्यों गया। ये देखिए, ये खबर देख सकते हैं आप, 26 अप्रैल की खबर है। Ozone layer hole over Arctic closes confirm scientist. साइंटिस्टों ने कंफर्म किया है कि आर्कटिक के ऊपर जो ओजोन छिद्र था वो बंद हो गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं the Copernicus climate change service C three S and Copernicus atmospheric monitoring services by the European centre for medium range weather forecast. उन्होंने कंफर्म किया है कहाँ के कोपरनिकस क्लाइमेट चेंज सर्विसेज, आपको दिखाई नहीं दे रहा तो मैं बोल रहा हूँ, सुनना इसको। और उसके साथ साथ Copernicus atmosphere monitoring services C A M S, इन्होंने बताया है सी थ्री एस की साइंटिस्टों ने इस बात की पुख्त, जो साइंटिस्ट है इस बात के पुख्ता मतलब प्रमाण दिए हैं कि ये होल बंद हो चुका है, इसलिए इस बार के प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से पोलर वॉर्टेक्स में इंपॉर्टेंट रहेगा। ओजोन कैसे बनती है स्ट्रेटोस्फीयर में, और उसके साथ साथ अगर धरातलीय ओजोन कैसे बनती है, मतलब ओजोन के जितने भी डायमेंशन है आपको क्लियर होना चाहिए, इसके इम्पैक्ट क्या है, क्या प्रभाव है, ये सारा आपको पता होना चाहिए। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है national mission for clean Ganga के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला, एनएमसीजी की स्थापना सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम 1860 के तहत वर्ष 2007 में एक पंजीकृत सोसाइटी के रूप में की गई। दूसरा, एनएमसीजी राष्ट्रीय गंगा परिषद की क्रियान्वयन शाखा है। अब आपको बताना है कि एनएमसीजी के बारे में इन दोनों कथनों में से कौन सा कथन सही है और स्टेटमेंट और ऑप्शन ए, बी, सी और डी में से सही उत्तर क्या होगा। तीन सेकंड है आपके पास जवाब देने के लिए और इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी, मतलब स्टेटमेंट सेकंड करेक्ट है, फर्स्ट रॉन्ग है। फर्स्ट क्यों रॉन्ग है देखते हैं। एनएमसीजी की स्थापना सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम 1860 के तहत की गई, बिल्कुल सही है यहाँ तक, लेकिन वर्ष 2007 में नहीं की गई, ये 2011 में की गई है, ये हमें याद रखना है। सेकंड, जो एनएमसीजी राष्ट्रीय गंगा परिषद की क्रियान्वयन शाखा है, बिल्कुल सही है। यहाँ मैं आपको छोटी सी इंफॉर्मेशन दे देता हूँ स्टूडेंट, आपको काफ़ी कामगर रहेगी ये जानकारी। जैसे कि आप जानते हैं गंगा की सफाई के लिए सबसे पहले हम लेके आए गंगा, छोटा सा है मैं गंगा एक्शन प्लान, काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी है, आपको काम आएगी ये। गंगा एक्शन प्लान वन आया और टू आया, वन एंड टू। जो वन आया 1985 में आया और टू आया 1993। बेसिकली जो गंगा एक्शन प्लान की जो प्रॉब्लम क्या थी, इसने basin based approach, river basin based approach को बेसिन बेस्ड अप्रोच नहीं अपनाई। मतलब भाई गंगा जो नदी है वो सिर्फ गंगा नहीं है ना, गंगा की सहायक नदियाँ भी है उसमें जो उसमें आके मिलती है। अगर आप सिर्फ गंगा पे ही मेन उसकी स्ट्रीम पे कंसीडर करोगे तो गंगा की सफाई हो ही नहीं सकती। उसके बेसिन को, उसकी सहायक नदियाँ किन किन क्षेत्रों से होके बह रही है उन सबको कवर करना होगा। तो ये अप्रोच मिसिंग थी गंगा एक्शन प्लान में, ठीक है। उसके बाद फिर हमने क्या किया मैं आपको बता देता हूँ। वर्ष 2009 की बात है, 2009 में हम लेके आए national Ganga river basin authority. देखो आ गया ना, बेसिन इंक्लूड हो गया। किसके तहत इसकी स्थापना की गई? Ministry of environment forest and climate change, आज का जो मंत्रालय है हमारा।
और इसी के तहत हमने जो NGRBA ये जो भी पॉलिसी लेके आई उसके एग्जीक्यूशन के लिए हमने बनाया national mission for clean Ganga, जिस पे मैंने क्वेश्चन पूछा है, ये बना 12 अगस्त 2011 के दिन। ठीक है, अब ये क्या काम करेगा? इसका काम था कि ये NGRBA की इम्प्लीमेंटेशन एजेंसी था। फिर आगे देखते हैं आगे क्या कहानी हुई। बात चलते हैं अब 2014 में जो NGRBA है, वर्ष 2014 में इसका मंत्रालय जो पहले ministry of environment forest and climate change था, तब अब इसको किस मंत्रालय के अधीन कर दिया गया? जल संसाधन नदी विकास व गंगा, नदी विकास व गंगा पुनर्जीवन मंत्रालय। ठीक है, अब इस मंत्रालय के अधीन ही हमारा एक प्रोग्राम चल रहा था नमामि गंगे, ये याद रखना। ये आगे फिर डेवलपमेंट हुआ। फिर क्या किया हमने, NGRBA को 2016 में हमने इसको क्या कर दिया, इसको बंद कर दिया और इसकी जगह हम लेके आए national Ganga council, national Ganga council. देखो ये बहुत महत्वपूर्ण चार्ट है, ये समझना इस डेवलपमेंट को किस तरह से आगे बढ़ रही है। अब जो नेशनल गंगा काउंसिल है इसकी अध्यक्षता कौन करते हैं? भारत के प्रधानमंत्री। अब जो ये नमामि गंगे प्रोग्राम चल रहा था इसकी एग्जीक्यूशन विंग कौन है? इसकी एग्जीक्यूशन विंग भी जो बॉडी है national mission for clean Ganga है। अब जो NGRB है उसका स्थान किसने ले लिया? नेशनल गंगा काउंसिल। और इसके भी जो पॉलिसी बनाएगी, जो प्लानिंग होगी, उसके एग्जीक्यूशन का काम भी कौन करेगा? National mission for clean Ganga. ये बात उम्मीद कर रहा हूँ कि national mission for clean Ganga का ये पूरा चार्ट आपको ऊपर से लेके नीचे तक समझ में आया होगा कि कैसे हमारा डेवलपमेंट हुआ गंगा की सफाई को लेके। अब जो महत्वपूर्ण बात है, कुछ बच्चों के मन में प्रश्न बेसिकली उठ गया होगा कि अब तो हमारा जल शक्ति मंत्रालय, सर आपने तो यहाँ जल जल संसाधन नदी विकास गंगा पुनर्जीवन मंत्रालय बताया, अब हमारा है जल शक्ति मंत्रालय। बेसिकली पहले दो मंत्रालय थे, मैं नाम बता देता हूँ दो मंत्रालयों का, पेयजल और स्वच्छता मंत्रालय जिसको बोलते हैं ministry of drinking water and sanitation, और एक मंत्रालय था हमारा जल संसाधन, जल संसाधन नदी विकास व गंगा व गंगा पुनर्जीवन मंत्रालय। इसी के अधीन ही हमारा क्या चला था, इस मंत्रालय के अधीन नमामि गंगे। लेकिन अब मई 2019 में इन दोनों मंत्रालय को एक ही मंत्रालय में मर्ज कर दिया गया और नया मंत्रालय क्या बना, जल शक्ति मंत्रालय। ये बात उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। ये आपको पूरा Ganga action plan, national Ganga river basin authority, उसके बाद हमारा जो Namami Gange national mission for clean Ganga आया, फिर मंत्रालय, दो मंत्रालय मर्ज होके एक मंत्रालय बना।
आपको ये समझ में आया है या नहीं, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताना। बहुत महत्वपूर्ण जानकारी थी। आगे चलते हैं, इस प्रश्न को बनाया क्यों गया ये देखते हैं। ये देखिए, आज के द हिंदू में प्रकाशित खबर है, government starts planning for Haridwar Kumbh Mela. Kumbh Mela को स्टार्ट करने की प्लानिंग चल रही है सरकार की। यहाँ पे मिशन फॉर क्लीन गंगा की बात आई है, तो यहाँ पे देख सकते हैं national mission for clean Ganga. अब मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आप इस national mission for clean Ganga को कभी नहीं भूलेंगे। किस तरह से काम करता है, कई बार हमारे सामने क्या-क्या बहुत टर्म आ जाते हैं, नेशनल गंगा काउंसिल आ गया, एनजीआरबी आ जाता है, कई बार नमामि गंगे आ जाता है, गंगा एक्शन प्लान भी कई बार चर्चा में आ जाता है न्यूज़पेपर्स में। तो अब आपको पूरी पिक्चर क्लियर होगी, मैं उम्मीद कर रहा हूँ। आगे चलते हैं, ये देखिए, USCIRF द्वारा हाल ही में जारी रिपोर्ट के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला, USCIRF ने वर्ष 2020 की रिपोर्ट में भारत को विशेष चिंता के देश की श्रेणी में पाकिस्तान, उत्तर कोरिया, चीन और सऊदी अरब के साथ रखने की अनुशंसा की है। दूसरा, USCIRF संयुक्त राष्ट्र संघ का एक परामर्शी निकाय है जो धार्मिक स्वतंत्रता की स्थिति पर रिपोर्ट जारी करता है। अब आपको बताना है कि USCIRF के बारे में इन दोनों कथनों में से कौन सा कथन सही है और सही उत्तर क्या होगा ए, बी, सी या डी में से। चार सेकंड का समय है आपके पास, बताइए क्या होगा सही उत्तर। और इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए, मतलब पहला कथन सही है, दूसरा कथन गलत। पहला सही, देखते हैं क्या है USCIRF क्या है, क्या काम करती है। नेक्स्ट स्लाइड पर अच्छे से बताऊंगा आपको। इसने बोला है कि वर्ष 2020 की रिपोर्ट में भारत को विशेष चिंता के देश, मतलब कंट्री ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न, मतलब कंट्री ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न के देश की श्रेणी में पाकिस्तान, उत्तर कोरिया, चीन और सऊदी अरब के साथ रखने की अनुशंसा की है। बिल्कुल सही। सेकंड, इसमें जो बोला है कि ये संयुक्त राष्ट्र का एक परामर्शी निकाय है, नहीं, संयुक्त राष्ट्र का परामर्शी निकाय नहीं है, ये यूएस जो कांग्रेस है उसका एक परामर्शी निकाय है जो धार्मिक स्वतंत्रता की स्थिति पर रिपोर्ट जारी करता है। अब देखते हैं इस प्रश्न को बनाया क्यों गया। ये देखिए, USCIRF report downgrade India for violation. देखो ये रिपोर्ट क्या कर रही है, इस पूरा रिपोर्ट का नाम क्या है मैं बता देता हूँ, United State Commission on International Religious Freedom. ये रिपोर्ट है, इसने कहा है कि यूएस गवर्नमेंट को to classify India as country of particular concern, मतलब भारत को विशेष चिंता के देश की श्रेणी में रखा जाए, किसके साथ, like Pakistan, North Korea, China and Saudi Arabia. तो ये बात हम याद रखेंगे, ठीक है। उसके साथ साथ यहाँ पे देखिए, यहाँ क्या है USCIRF के, ये एक एडवाइजरी बॉडी है, किसकी, यूएस कांग्रेस की, जिसने अभी 2020 की अपनी रिपोर्ट जारी की है धार्मिक स्वतंत्रता के बारे में। इंडिया को इसने इन कंट्रीज के साथ क्यों रखा, देखो यहाँ पे पढ़ते हैं इस रिपोर्ट ने क्या कहा।
It cited the C A A, जो हमारा सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट और एन आर सी इश्यू, ये एक कारण रहा। रिवॉकिंग ऑफ आर्टिकल 317 जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 को हटाया। दिल्ली में जो दंगे हुए फरवरी में उनके चलते, तो क्या हुआ, इसके चलते भारत में धार्मिक जो स्वतंत्रता की स्थिति पे चिंता व्यक्त की गई और भारत को किन देशों के साथ रखने की बात की गई है, इसने अनुशंसा की है पाकिस्तान, नॉर्थ कोरिया, चाइना और सऊदी अरेबिया। उम्मीद कर रहा हूँ कि ये U S C I R F report आए तो आप इससे कंफ्यूज नहीं होंगे। आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, इंपॉर्टेंट रहेगा प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स GTI 2019 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला, यह सूचकांक वर्ष 1950 से वैश्विक स्तर पर आतंकवाद के ट्रेंड एवं पैटर्न पर एक व्यापक सारांश अर्थात कॉम्प्रिहेंसिव समरी उपलब्ध कराता है। दूसरा, सूचकांक में आतंकवाद से प्रभावित होने वाला सबसे बड़ा देश अफगानिस्तान है। तीसरा, जीटीआई रिपोर्ट वार्षिक रूप से सिपरी द्वारा जारी की जाती है। अब आपको बताना है कि जीटीआई के बारे में तीनों कथनों में से कौन सा कथन सही है और ए, बी, सी या डी में से सही उत्तर क्या होगा। क्या होगा सही उत्तर बताइए जल्दी से, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जवाब दिया कीजिए। और इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी, मतलब केवल सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है, फर्स्ट भी रॉन्ग और थर्ड भी रॉन्ग। देखे क्यों रॉन्ग है। पहले वाला इसमें बोला है सूचकांक वर्ष 1950 से नहीं, 1950 से नहीं, वर्ष 2000 से वैश्विक स्तर पर आतंकवाद का जो ट्रेंड है और पैटर्न है उस पर एक कॉम्प्रिहेंसिव समरी अवेलेबल कराता है। दूसरा देखो, कुछ दिनों से मैं फैक्ट भी पूछ रहा हूं, अगर आप देखो स्टूडेंट 2017 के बाद से 2-3 सालों से यूपीएससी 2-3 2-3 क्वेश्चन में फैक्ट पूछ रहा है, तो एटलीस्ट हम बहुत ज़्यादा एनालिटिकल है, बहुत अच्छी बात है, चीज़ें हमारी समझ में आ रही है, आनी भी चाहिए। लेकिन अगर 2-3 क्वेश्चन में हम तैयारी के दौरान कई बार हमारा माइंडसेट ऐसा हो जाता है कि यार फैक्ट्स को हमें इग्नोर ही करना है, लेकिन दो तीन दो तीन क्वेश्चन करंट के ऐसे रहते हैं यूपीएससी के पिछले 2-3 सालों से जिसमें फैक्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है, तब कुछ कुछ फैक्ट्स भी हम याद करते रहे। इसलिए मैं कुछ एक दो एक दो क्वेश्चन फैक्ट वाला लगातार पूछ रहा हूँ ताकि फैक्ट को आप इग्नोर ना करें और 2-3 क्वेश्चन का आपका नुकसान ना हो जाए, ठीक है ना। तो पहला स्टेटमेंट समझ में आ गया, 2000 से कर रहा है इस काम को ये। सूचकांक में आतंकवाद से प्रभावित होने वाला सबसे बड़ा देश अफगानिस्तान है, बिल्कुल। जीटीआई रिपोर्ट वार्षिक रूप से सिपरी द्वारा जारी की जाती है, नहीं, ये सिपरी द्वारा जारी नहीं की जाती। मैं नेक्स्ट जो आपको स्लाइड है उस पर बताऊंगा कि ये रिपोर्ट सिपरी द्वारा नहीं, अभी बता देता हूँ, ये Institute of Economic and Peace, आपने नाम सुना होगा, जो रिपोर्ट एंड इंडाइसिस वाली जो लॉकडाउन मॉड्यूल की क्लास है उसमें प्रॉपर मैंने बताया है कि Institute of Economic and Peace का क्या काम है, कैसे कैसे काम करता है। ये बेसिकली एक ग्लोबल थिंक टैंक है जिसका हेडक्वार्टर है सिडनी में। ऑलरेडी लॉकडाउन मॉड्यूल में चर्चा कर चुका हूं मैं Institute of Economic and Peace पे।
Institute for Economic and Peace, याद रखेंगे इसको। अब देखते हैं ये प्रश्न क्यों बनाया गया। देखिए आज के द हिंदू में प्रकाशित खबर है कि NITI Aayog slams India's terror ranking. NITI Aayog ने जो टेरर की रैंकिंग दी गई है किसमें, आप जानते हैं, यहाँ पे देखिए छोटा लिखा है, नेक्स्ट स्लाइड प्रॉपर इसी के इंपॉर्टेंट पॉइंट निकाल के लिखे हैं मैंने। यहाँ पे देख सकते हैं ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स 2019 की बात की गई है। ये पूरी खबर क्या है, नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं, वहाँ पे एक एक पॉइंट दिखाया है मैंने। पहले जान लेते हैं Institute for Economic and Peace है 2019 की ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स जारी किया, ये महत्वपूर्ण रहेगा हमारे लिए। और देखो यहाँ पे क्या लिखा है, deaths from terrorism half in last four years. पिछले साल चार सालों में आतंकवाद के कारण जो मृत्यु हो रही थी वो कम हुई है, but number of countries affected by terrorism is growing. मतलब आतंकवाद में मरने वाले की, आतंकवादी घटनाओं में मरने वाले लोगों की संख्या तो पिछले चार सालों में कम हुई है, लेकिन जो कंट्री आतंकवाद से प्रभावित हो रही है उनकी संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। ये बात की है Institute for Economic and Peace. ये देखिए लिखा है साफ यहाँ पे। आगे चलते हैं, ये देखिए ये 2019 का जो इंडेक्स है देख सकते हैं आप, सबसे ऊपर कौन है टॉप 50 कंट्री में, अफगानिस्तान, फिर इराक, फिर नाइजीरिया, सीरिया, पाकिस्तान, सोमालिया। और इंडिया की रैंक देखो क्या रखी है इस पर, सेवेंथ नंबर पे इंडिया को रखा है, इस बात को याद रखेंगे। और इंडिया से अच्छी सिचुएशन देखो किन की दिखाई गई, यमन की, Philippines, Democratic Republic of Congo, Egypt, Libya, Mali, इनकी अच्छी कंडीशन है भारत से। अब ये देखते हैं ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स 2019 है क्या, जो हिंदू की स्लाइड थी, जो न्यूज़ थी, उसको मैंने यहाँ पे आपके सामने ला के रखा है। नीति आयोग ने क्वेश्चन किया है कि जो मेथड, जो मतलब एक तकनीक अपनाई गई है किसके द्वारा, ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स 2019 के द्वारा जो मेथडोलॉजी अपनाई गई है to rank India as seventh worst, जिसमें सातवें स्थान पर रखा गया है टेररिज्म अफेक्टेड कंट्री में, ahead of conflict reading ridden countries such as Democratic Republic of Congo, South Sudan, Sudan, Burkina Faso, Palestine, Lebanon, इनसे भी इंडिया को नीचे रखा गया है। उस पर नीति आयोग ने कहा है कि जो आपकी मेथडोलॉजी है वो सही नहीं है, इस तरह से आप इंडिया को इस तरह की रैंक नहीं दे सकते। इस तरह के प्रश्न उठाए हैं नीति आयोग ने। फिर देखो क्या लिखा है, global terrorism index is a report published annually by the Institute of Economics and Peace, एक ग्लोबल थिंक टैंक है जिसका हेडक्वार्टर सिडनी में है। नेक्स्ट क्या है ये report, Index index provides a comprehensive summary of key global trends and pattern in terrorism since 2000. 2000 से ही, साल 2000 से वैश्विक स्तर पे जो आतंकवाद का जो किस तरह का पैटर्न है, क्या ट्रेंड है, उस पे एक व्यापक समरी देता है ये। Death from terrorism fell for fourth consecutive year, लगातार चार साल हो गए आतंकवाद में मरने वाले लोगों की संख्या घट रही है 2014 के बाद से। और Afghanistan has replaced Iraq as the country most affected by terrorism. पिछले साल की अगर बात करें तो इराक नंबर वन पे था, इस, इस साल कौन आया, अफगानिस्तान नंबर वन पे आया। फिर देखो इंडिया के बारे में क्या कहा गया कि India has move to seventh position, सातवें स्थान पे आ गया है फ्रॉम प्रीवियस ईयर एट्थ। पिछले साल आठवें नंबर पे था, इस साल सातवें नंबर पे आ गया है।
in the annual global terrorism index 2019। अब फिर देखो the countries ahead of India are, Bharat से आगे कौन है? नंबर वन अफगानिस्तान, फिर Iraq, Nigeria, Syria, Pakistan, Somalia, ये याद रखेंगे हम। उम्मीद कर रहा हूँ कि ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स आपको अच्छे से समझ में आया है। आगे चलते हैं, ये देखिए आज का हमारा अभ्यास प्रश्न। मिड डे मील स्कीम के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला, मिड डे मील कक्षा एक से कक्षा नौ तक के बच्चों को कवर करता है जो कि सरकारी विद्यालयों में पढ़ते हैं। दूसरा, यह विश्व का सबसे बड़ा स्कूल फीडिंग कार्यक्रम है, स्कूल फीडिंग प्रोग्राम है ये। तीसरा, जो मिड डे मील स्कीम है राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के अंतर्गत कवर है, इसको कवर किया गया है। अब आपको मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताना है कि मिड डे डे मील जो स्कीम है उसके बारे में तीनों कथनों में से कौन सा कथन सही है, ए, बी, सी या डी में से सही उत्तर क्या होगा, आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताना। कल मैं बताऊंगा कि मैंने आपसे प्रश्न क्यों पूछा। चलते आगे, ये देखिए कल का अभ्यास प्रश्न है। प्रश्न क्या है, निम्नलिखित देशों का उत्तर से दक्षिण की ओर सही क्रम बताइए। स्वीडन, जर्मनी, स्विट्जरलैंड और इटली। और इस प्रश्न का जो सही उत्तर है ये बिल्कुल सही क्रम है, एक दो तीन चार। ज़्यादातर बच्चों ने सही जवाब दिया है, कुछ के अभी भी गलत आए हैं। इसका मतलब उन्होंने अभी तक लॉकडाउन मॉड्यूल में वर्ल्ड मैपिंग की क्लास नहीं की है। अगर की होती तो इस तरह के क्वेश्चन गलत होने के चांसेस कम हो जाते। तो आप, मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ कि आप वो क्लासेस ज़रूर देखिए, डेफिनेटली बेनिफिट मिलेगा आपको उन क्लासेस से। निर्माण IAS के daily current affair based MCQ की आज की सीरीज़ यहीं समाप्त होती है। अगर आपको सीरीज़ पसंद आ रही है तो हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।